नमस्कार दोस्तों, Madhya Pradesh Jail Prahari के पिछले वर्षों के प्रश्नों की श्रृंखला में यह हमारा महत्वपूर्ण प्रश्नों का छठवां पार्ट होगा और इस पार्ट में और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो पिछले वर्षों में पूछे गए और वर्तमान में जो महत्व रखते हैं, जिनके पूछे जाने की संभावना व्यक्त की जा सकती है, ऐसे प्रश्नों को हम आज फिर दोहराएंगे। चलिए छठवें पार्ट में हम अपने पहले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न है, Nauradehi sanctuary is located in which district of Madhya Pradesh? मतलब मध्य प्रदेश के किस जिले में नौरादेही अभयारण्य स्थापित है? बहुत सारे मित्रों को इसका आंसर पता होगा, बहुत ही सामान्य सा इसका उत्तर है और बहुत ही पूछा जाने वाला जाना माना प्रश्न है ये। तो जिनको इसका आंसर पता है वह कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं मेरे आंसर देने के पहले। और हाँ, क्योंकि मुझे बताना ही है, इसका राइट आंसर होगा सागर। इनफैक्ट यह मध्य प्रदेश की सबसे बड़ा सेंचुरी है या सबसे बड़ा अभयारण्य है। इसके बारे में कुछ और महत्वपूर्ण तथ्यों पर चर्चा कर लेते हैं। यह जो वन क्षेत्र है जिसमें यह सेंचुरी स्थापित है, यह लगभग 5500 किलोमीटर का टोटल फॉरेस्ट लैंडस्केप है, जिसमें से एक हज़ार एक सौ संतानवे वर्ग किलोमीटर में यह सेंचुरी या अभयारण्य स्थापित है। इसके अतिरिक्त यह सागर के साथ साथ दमोह, नरसिंहपुर और रायसेन जैसे जिलों तक फैला हुआ है। अगर हम समुद्र तल से इसकी ऊंचाई की बात करें तो लगभग 600 मीटर इसकी ऊंचाई है। और यह जब सागर से हम जबलपुर रोड की तरफ जाते हैं तो उस रास्ते में यहाँ से एक जो रूट है वह भी बनाया गया है। यहाँ पर रास्ते में 3-4 वन ग्राम भी पड़ते हैं और यह पर्यटन की दृष्टि से काफ़ी एक अच्छा डेस्टिनेशन है। आपको जब भी समय मिले यहाँ ज़रूर विजिट करें। आगे बात करेंगे, where was the friends of MP summit held in January 2018। जनवरी 2018 में, अ, 2018 में एक फ्रेंड्स ऑफ एमपी समिट हुआ था। यह महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि इस प्रकार के समिट्स भले 2 साल पहले हुए हैं, 2020 चल रहा है ये, लेकिन यह महत्व रखते हैं क्योंकि यह मध्य प्रदेश के प्रमुख शहरों में होते हैं और क्योंकि यह एक समिट है, यह मध्य प्रदेश के नाम से ही आयोजित हुआ है, इसलिए इसका अपने आप में एक विशेष महत्व है। इसका राइट आंसर भी बहुत लोगों को पता होगा, बहुत जाना माना प्रश्न था ये, यह हुआ था इंदौर में। अगले प्रश्न की चर्चा करते हैं। Name the fabric woven with silk and cotton yarns and patronised by Rani Ahilyabai Holkar. Holkar, जो अहिल्याबाई होलकर जी हैं, इनके बारे में, अ, मतलब बहुत सारी सूचनाएँ हमें इनके इतिहास में ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण पर्सनालिटी हो जाती हैं। इनने जो जो जिन जिन क्षेत्रों में शासन किया, इनके नाम से जो भी कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके बारे में महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाते हैं। तो जिनको भी इनके बारे में जितना ज़्यादा पता है वह कमेंट में लिख सकते हैं। और क्योंकि यह इनके द्वारा एक चलाई गई जो सूती वस्त्र की और रेशम और सूती के धागे से बनने वाले वस्त्र से संबंधित एक प्रश्न है और इसको मध्य प्रदेश के लिए जीआई टैग भी दिया गया है। इसका राइट आंसर होगा महेश्वर साड़ीज़। महेश्वर की साड़ियाँ जो कुछ इस प्रकार दिखती हैं, इसमें एक अलग ही प्रकार का पैटर्न है। आप ये देख सकते हैं कि जो ये डिज़ाइन है यह एक अपने आप में यूनिक है। आप कभी भी महेश्वर विजिट करें, वहाँ के जो लोकल काश्तकार हैं उनके पास आप जा सकते हैं और देखेंगे कि उनने कितनी खूबसूरती के साथ हाथ से बनाई हुई या फिर जो, अ, आधुनिक मशीनों से इस प्रकार का ड-, डिज़ाइन तैयार किया जाता है वह कितना ही अनोखा है और अपने आप में, अ, प्रख्यात है। चलिए अहिल्या, होलकर, अ, की रानी मतलब अहिल्याबाई के बारे में और भी जान सकते हैं। इनको राजमाता।
देव माता भी कहा जाता है। इसके अलावा इनके बारे में और भी जानकारियाँ ये हैं कि इनके नाम से एक यूनिवर्सिटी है जो कि इंदौर में स्थापित है। इसके अगले प्रश्न पर आते हैं। Name the city in Madhya Pradesh that has been ranked second in the 2018 annual government Swachh Survekshan. मतलब 2018 का जो स्वच्छता सर्वेक्षण था, हमें पता है कि पिछले चार वर्षों से लगातार इंदौर प्रथम स्थान पर रहा है, लेकिन 2018 में जो दूसरे रैंक पर मध्य प्रदेश का एक बहुत ही महत्वपूर्ण शहर था और जो कि मध्य प्रदेश की राजधानी भी है, मतलब भोपाल की हम बात कर रहे हैं। 2020 का स्वच्छता सर्वेक्षण सर्वे के रिजल्ट्स आ चुके हैं। हम इसमें महत्वपूर्ण शहरों के और उनके जो भी रैंक हैं उसके बारे में एक जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। एक बार फिर मतलब चौथी बार इंदौर मध्य प्रदेश से जो कि प्रथम स्थान पर रहा है। इसके अलावा मध्य प्रदेश से और भी कई शहरों के नाम रहेंगे, जैसे दसवें स्थान पर खरगोन, अगले टॉप ट्वेंटी की बात करेंगे हम यहाँ पर, चौदहवें स्थान पर भोपाल ने अपने स्थान बनाया है और बीसवें स्थान पर उज्जैन। तो याद रखेंगे कि टॉप ट्वेंटी में इंदौर, खरगोन, भोपाल और उज्जैन रहते हैं, पहला, दसवां, चौदहवां और बीसवां। चलिए अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। Pandit Shiv Kumar Sharma is the maestro in which classical music instrument. मतलब पंडित शिव कुमार शर्मा जी जो हैं किस शास्त्रीय संगीत वाद्य यंत्र के उत्पादक हैं? तो इनका जो ऑप्शन है सितार, सरोड, संतूर और वीणा। इसका राइट आंसर है संतूर। अब हम देखें कि पंडित शिव कुमार शर्मा किस वाद्य यंत्र को बजाते थे, तो जो ये वाद्य यंत्र बजाते थे वो कुछ कुछ इस प्रकार दिखता था। आप इस फोटो में देख सकते हैं संतूर कुछ इस प्रकार, मतलब एक छोटी सी पेटी की तरह दिखने वाला एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही सुरीला वाद्य यंत्र है। और पंडित शिव कुमार शर्मा जी जो इसको बजाते भी थे और इसके उत्पादक भी माने जाते हैं। सत्रहवें प्रश्न पर आते हैं। Which of the following is the state bird of Madhya Pradesh. Madhya Pradesh का राजकीय पक्षी कौन सा है? आपको पक्षियों की आवाज़ शायद आज मेरी रिकॉर्डिंग में पीछे आ रही होगी, तो यह प्रश्न भी आपको इन्हीं पक्षियों की आवाज़ के साथ याद रहेगा। ऑप्शंस हैं Asian paradise flycatcher, great hornbill, Indian bustard, Indian rolla. तो अधिकांश लोगों को पता है कि दूधराज या सुल्ताना बुलबुल, इसको एस एशियाई पैराडाइज फ्लाई कैचर के रूप में जानते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका यह चित्र कि किस प्रकार यह एक खूबसूरत सा छोटा सा पक्षी है जिसकी पूंछ काफ़ी लंबी है, लगभग ये सफ़ेद और आगे को जो डार्क नीला या काला कलर है इससे इन, इसकी बनावट है और काफ़ी सुंदर ये चिड़िया है जिसको मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी घोषित किया गया है। अगले प्रश्न पर चर्चा करेंगे। Which of the following is the only species of tortoise found in Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में निम्नलिखित में से कौन सी कछुए की एकमात्र प्रजाति पाई जाती है? खास बात यह हो जाती है कि एकमात्र प्रजाति मध्य प्रदेश में जो पाई जाती है। ऑप्शंस हैं जियोकेलोन एलिगेस, कचुगा डोंगोक, निरसोनिया रुसूम और चित्रा इंडिका। इसका राइट आंसर है जियो केलोन एलिगेस। आप देख सकते हैं यह चित्र। कई बार बरसात के मौसम में जब कहीं पानी लंबे समय तक भर जाता है और पानी जब वहाँ से सूखता है तो आप देखेंगे कि इस डिज़ाइन के या इस प्रकार के छोटे-छोटे कछुए के बच्चे आपको उन क्षेत्रों से देखने को मिल सकते हैं। मतलब मैंने तो ऐसे कछुए देखे हैं जब बरसात के मौसम में किसी नाले या किसी नदी के पास कहीं पानी इकट्ठा हो जाता है तो ये कछुए देखने को मिल जाते हैं। आप इसका चित्र याद रखेंगे और यह है, इसका नाम है जियोकैलोन एलिगेस। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। Which of the following government institute estimated the percentage of farm waste in India? मतलब निम्नलिखित में से किस सरकारी संस्था ने भारत में कृषि अवशिष्ट के प्रतिशत का अनुमान लगाया? मतलब किन ने कृषि अवशिष्ट के प्रतिशत का अनुमान लगाया है, इसमें हम ऑप्शंस पर चर्चा करेंगे। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जिसको एफ ए ओ हिंदी में बोलते हैं, खाद्य और कृषि संगठन। इसके बाद Central Institute of Post Harvest Engineering and Technology. मतलब कई प्रश्न ऐसे होते हैं जिनके उत्तर जो हैं उनके प्रश्नों में ही छुपे होते हैं। क्या पूछा गया है कि पोस्ट हार्वेस्ट मतलब कृषि के बाद जो अवशिष्ट पैदा होता है उसका अनुमान किसने लगाया। आप ऑप्शंस पढ़ेंगे, अगर आपको नहीं भी पता है तो भी आप एक बार सही आंसर की तरफ बढ़ सकते हैं। तो Central Institute of Forest Harvest Harvest Engineering and Technology मतलब केंद्रीय कटाई उपरांत अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान। इस जो लाइन है मतलब इसका जो हिंदी अनुवाद मैंने किया, यहाँ पर आप गौर करेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न, अगला ऑप्शन है National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India Limited और लास्ट है जिसको हिंदी में बोलेंगे राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ मर्यादित, और लास्ट ऑप्शन होगा फॉरवर्ड मार्केट कमीशन मतलब वायदा बाजार योजना। फॉरवर्ड मार्केट कमीशन से संबंधित मैंने आपको तथ्य बताया था कि फ्यूचर में जिस प्रकार के भी ट्रांजैक्शन से जिस प्रकार का भी व्यापार होने वाला है उससे संबंधित जो वायदे रखे जाते हैं कि कितना उपार्जन होगा, कितना बिक्री होगी, कितना आयात होगा, इससे संबंधित जो हिसाब किताब हैं वो वायदा बाजार आयोग के माध्यम से निर्धारित किए जाते हैं या अनुमान लगाया जाता है। तो हम इस प्रश्न पर विशेष चर्चा करेंगे कि ये जो प्रश्न है इसका अगर आंसर आपको नहीं पता तो इसका जो ऑप्शन है वही इसका आंसर दे देता है। पूछा गया है कि कटाई के उपरांत का अवशिष्ट, और यहाँ पर चार ऑप्शंस में से केंद्रीय कटाई उपरांत मतलब बिल्कुल यह प्रश्न आपको इंगित करेगा कि इसका जो आंसर है यह इस ऐसे ही किसी जवाब में या ऐसे ही किसी ऑप्शन में छुपा हुआ है। तो इसका राइट आंसर होगा second, Central Institute of Post Harvest Engineering and Technology मतलब केंद्रीय कटाई उपरांत अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान। अगला प्रश्न है which of the following type of soil is made up of deposition of rivers, मतलब जो रिवर की या नदी की तलहटी में जो मिट्टी इकट्ठी होती है या जो भी जो नदी के द्वारा लाया गया जो भी सामान है या जो भी कंकड़ पत्थर हैं वो इकट्ठे होते हैं, and rich in potash but poor in phosphorus, मतलब पोटास में ये धनी होगा और फास्फोरस में कम होगा। हिंदी अनुवाद समझते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी, मिट्टी के प्रश्न है, मिट्टियों से संबंधित प्रश्न है। मध्य प्रदेश में कई प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं, सबसे ज़्यादा लग काली मिट्टी पाई जाती है। इसके अतिरिक्त और भी लाल काली मिट्टी और अन्य प्रकार की मिट्टियां, जलोढ़ मिट्टी जैसी मिट्टियां बाहर मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं। नदियों की तलछट से बनी होती है, मतलब नदियों की जो तलछटी है, नदियों का जो बेस है उसमें यह जमा हो जाती है एवं पोटास इसमें अधिक होता है लेकिन फास्फोरस बहुत ही कम होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा एलुवियल सॉइल, मतलब जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी का जैसा नाम है, जल इसमें जुड़ा हुआ है, मतलब जल के साथ लाई जाने वाली मिट्टी। आप देख सकते हैं कि यहाँ जो मैंने आपको चित्र यहाँ पर दिखाया हुआ है किस प्रकार इस क्षेत्र में पानी बहा होगा और पानी के साथ बहते हुए जो मिट्टी इकट्ठी हुई है यह जलोढ़ मिट्टी है। तो इसमें पोटास जो है काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है लेकिन फास्फोरस की मात्रा कम होती है। तो दोस्तों यह था आज का हमारा प्रश्नों का सिलसिला। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारे आज के प्रश्न अच्छे लगे होंगे और मेरा समझाने का तरीका आपको पसंद आया होगा। तो देखते रहिए knowledge Brook को, बने रहिए हमारे साथ और लाइक से सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपके लाइक से सब्सक्राइब के हम बिल्कुल आशा रखते हैं। और जो भी आप कमेंट करके हमें सुझाव देना चाहते हैं, आप चाहते हैं किस प्रकार के प्रश्न, आप चाहते हैं कि किस सब्जेक्ट पर हम प्रश्न लेकर आएँ, तो आप ज़रूर बताएं और देखते रहिए और बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।